जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, इस समय UP POLICE भर्ती बोर्ड पूरा फुल फॉर्म में है। लगातार भर्तियां पे भर्तियां यहां पर निकाली जा रही हैं। उस क्रम में आज की जो भर्ती आई है UP police computer operator grade A, पूरा डिटेल नोटिफिकेशन इस वीडियो में हम दिखाएंगे, चर्चा करेंगे क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, सिलेक्शन कैसे होगा। इसके अलावा O Level इसमें मांगा जाएगा तो O Level के समकक्ष क्या क्या आता है, पूरी डिटेल लिस्ट आपके सामने हम रखने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। बाकी दोस्त, UP POLICE से संबंधित हर एक प्रकार की खबर के लिए, चाहे UP POLICE Computer Operator हो, Radio Operator हो, कांस्टेबल हो, आप चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लीजिए और घंटे को दबा करके आल वाले सेक्शन पे क्लिक कर लेना है ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आए आपसे मिस ना हो। उसके अलावा जो पीडीएफ है आपको इसी Teligram चैनल पर मिलती है, तो Teligram पर यही सर्च करके जुड़ जाना है, नोटिफिकेशन भी आपको यहीं पर अवेलेबल हो जाएगा। देखिए यहाँ पर यह वैकेंसी आई है ग्रेड ए की, टोटल पद यहाँ पर 930 है। इसके बारे में डिटेल चर्चा करेंगे। बाकी यहाँ पर O Level के समकक्ष क्या क्या मांगा जाता है अभी हम आपको दिखाने वाले हैं, बस वेट करिए। देखिए डिटेल नोटिफिकेशन हमने ओपन कर लिया है, यहाँ पर आज के डेट में इसको जारी किया गया है, ठीक है। तो चलिए देखिए वैकेंसी का नाम है, रुक जा भाई, वैकेंसी का नाम है UP police computer operator grade A पदों पर सीधी भर्ती। टोटल पद की बात करें तो इसमें 930 पद रखा गया है और यहाँ पर आप लोग अपनी कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं। अनारक्षित यानी यूआर के लिए 381 है और ओबीसी के लिए दो सौ उनचास, बाकी अन्य कैटेगरी अपना यहीं पर मिलाते रहें। यहाँ पर महिला और पुलिस पुरुष दोनों अभ्यर्थियों के लिए है। यहाँ पर जो कल वैकेंसी जारी की गई थी उसका भी आवेदन सात ही से हो रहा है शायद, और इसका भी आवेदन सात एक दो हज़ार चौबीस से शुरू हो जाएगा और अट्ठाईस एक दो हज़ार चौबीस तक चलेगा और तीस तारीख तक आप इसको यहाँ पर संशोधन भी कर सकते हैं। आवेदन शुल्क हमेशा की तरह UP POLICE का चार सौ रुपये है। अर्हता आपका इंडियन होना चाहिए, तिब्बत उब्बत के हों तब भी यहाँ पर आप डिटेल देख लीजिए। देखिए शैक्षिक अर्हता, इसी को दोस्तों ध्यान से देखना है। देखिए शैक्षिक अर्हता में यहाँ पर इन्होंने क्या क्या लिखा है, तो पहला है मान्यता प्राप्त बोर्ड से इंटरमीडिएट परीक्षा भौतिक शास्त्र और गणित विषयों के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए, ठीक है। यह तो आपको होना ही चाहिए, यदि नहीं है तो सॉरी यह तो आपके पास होना चाहिए प्लस, ठीक है, इसके होने के बाद आपको भारत सरकार के electronics in computer and communication DOEACC विभाग से कंप्यूटर की O Level की परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। समकक्षता शासनादेश संख्या परिशिष्ट एक के अनुसार किया जाएगा, ठीक है। तो अभी हम आपको दिखाने वाले हैं इसके लेवल O Level के समकक्ष कौन-कौन सी डिग्रियां आती हैं, ठीक है। तो आपका पहला तो यहाँ पर ट्वेल्थ होना चाहिए, वह भी किसी से पीसीएम से, यानी कि भौतिक विज्ञान और गणित से होना चाहिए, और प्लस यह होना चाहिए। यदि आपके पास O Level नहीं है तब, ठीक है, तब क्या है, तब यहाँ पर O Level नहीं है तो यहाँ पर कंप्यूटर अभियंत्रण, सूचना प्रौद्योगिकी या इलेक्ट्रॉनिक्स अभियंत्रण में डिप्लोमा, यानी कि आपने <clears throat> polytechnic यानी कि डिप्लोमा यदि किया है इलेक्ट्रॉनिक्स अभियंत्रण से तब भी आप इसमें हो सकते हैं, यदि आपके पास O Level नहीं है तब, ठीक है। तो यहाँ पर तो यह तो हो गई शैक्षिक डिग्रियाँ, आपको उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। बाकी अभी जो लोग कन्फ्यूजन में है कि O Level हमने P G D C A किया है, ठीक है, जो डी सी ए होता है, इसके अलावा ट्रिपल सी किया है, और भी बहुत सारे कोर्स होते हैं, नाम नहीं याद आ रहा है, पी जी डी सी होता है, बी सी होता है, सभी के बाद बी एस सी किया है। अभी हम इसके लास्ट में चर्चा कर लेंगे समकक्षता से संबंधित। बाकी यहाँ पर देख लीजिए दोस्त, यदि आप अपीयरिंग है यानी कि अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आप इसमें भाग नहीं ले सकते, फॉर्म नहीं भर सकते। अधिमानी अर्हता का मतलब होता है, है तो सही है, नहीं है तो कोनो बात नहीं है। यहाँ पर आयु की बात करें तो आयु देख लीजिए, यहाँ पर जो है कि 18 से आपका 28 वर्ष लिया जाएगा और 1/7/2023 से 1 जुलाई से लिया जाएगा और आपका जन्म जो है कि 2005 के बाद का नहीं होना चाहिए और 1/7/1995 से पहले का नहीं होना चाहिए, ठीक है। और O B C S T S C में जो छूट मिलता है आप जानते ही हैं, नीचे दिया गया है। वैवाहिक स्थिति, विवाह हुआ हो गया कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए भी यहाँ पर सब चीज़ दिया हुआ है। परीक्षा यहाँ पर 200 अंकों की होगी, ठीक है। और 200 अंकों में क्या-क्या आएगा इसके ऊपर तो हम बात कर ही लेंगे, पहले यहाँ पर और देखते हैं, ठीक है, देखते रहिए। <clears throat> As में छूट संबंधित यहाँ पर दिया हुआ है। बाकी आरक्षण कैसे मिलता है यहाँ पर आरक्षण से संबंधित दिया हुआ है। और कुछ मिल जा भाई, ठीक है। आवेदन आप सबको पता ही हो चुका है। देखिए यहाँ पर इन लो, यहाँ पर भी नोटिफिकेशन में भी डिटेल लिखा हुआ है O Level के समकक्षता से संबंधित, यहाँ पर देख सकते हैं, रुक जा, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो क्या क्या है। टेन प्लस टू के उपरांत यदि कंप्यूटर में आपने निम्नलिखित में से कोई यहाँ पर किया हो, जैसे डी ओ ए पी यानी कि diploma in office automation and publishing, इसके अलावा डी ओ एम में diploma in office management application, A D C किया हो या फिर ए डी सी ए आपने किया हो, एडवांस डिप्लोमा इन कंप्यूटर, ठीक है। और उसके अलावा ए डी सी एच होता है, आप सभी देख सकते हैं। आपने यदि कोर्स किया है तो आपको बेहतर पता होगा कि कौन-कौन सा कोर्स होता है, हमने कौन सा किया है, ठीक है। इसके अलावा ए एम आई डी होता है, ए डी पी होता है, ए डी आई होता है। और यहाँ पर जो P G D C W की बात करें, यह सब यदि आपने किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे परिशिष्ट एक भी यहाँ पर पढ़ते हुए चलिएगा। यहाँ पर क्या इन्होंने लिखा है कि U P D E S C O से उत्तीर्ण एक वर्ष या D I T diploma in information technology पाठ्यक्रम यहाँ पर उत्तीर्ण हो। बाकी यहाँ पर आप सभी लोग इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो यदि आपने ये भी किया है तो आपका मान्य होगा। इसके अलावा यहाँ पर नीचे क्या दिया हुआ है कि सिलेबस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सिलेबस क्या रहने वाला है, तो सिलेबस इसका रहने वाला है जीके, यानी कि जनरल नॉलेज आएगा। और जनरल नॉलेज में यूपी का करंट अफेयर भी रहेगा, मानवाधिकार रहेगा, ठीक है। यह सब चीज़ यहाँ पर क्राइम कंट्रोल, यह सब कुछ यहाँ पर रहने वाला है। मानसिक अभिरुचि की बात करें तो जिसको हमने आपको इसके लिए कहीं भी भटकना नहीं पड़ेगा। आप चैनल के प्लेलिस्ट में आएंगे तो वहाँ पर से मेंटल एप्टीट्यूड UP POLICE नाम से बना होगा, पंद्रह सोलह के करीब वीडियो है, आप सभी को देख लीजिए, सभी का सभी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। मानसिक अभिरुचि मेंटल एप्टीट्यूड यहाँ पर लगता है इन्होंने गलत लिख दिया है, ठीक है। यहाँ पर मेंटल एप्टीट्यूड हम्म, सही है। और इसके अलावा कंप्यूटर साइंस वाला जो सेक्शन है इसको भी देख सकते हैं। और यहाँ पर तर्क शर्त यानी कि रीजनिंग से भी संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है। और यहाँ पर कंप्यूटर से संबंधित आपका यहाँ पर प्रश्न रहने वाला है, आप कंप्यूटर का देख सकते हैं एक एक टॉपिक, ठीक है। और एज में छूट जिनको लेना हो तो वह इसी परिशिष्ट इसी प्रारूप के तहत यानी इसी प्रारूप के जैसा ही अपना प्रमाण पत्र बनवाएंगे।